क्या आप बता सकते हैं कि हवा में उड़ने के लिए हवाई जहाज़ का कितना वज़न होना चाहिए? हवाई जहाज़ के पंख ये विशिष्ट आकार के होते हैं, जिन्हें एरोफोइल आकार कहा जाता है। हवाई जहाज़ किस प्रकार उड़ता है, ये हम बर्नौली सिद्धांत के आधार पर स्पष्ट कर सकते हैं। बर्नौली के सिद्धांत के अनुसार जब हवा का दबाव कम होता है तब त्वरण बढ़ता है और जब हवा का दबाव ज़्यादा होता है तब त्वरण कम हो जाता है। हवा का बहाव दो मार्गों से ए, बी, सी और डी, ई, एफ से होता है। ए, बी, सी ये मार्ग विस्तृत होने के कारण हवा का दबाव कम होता है और अंतिम बिंदु तक पहुँचने के लिए आवश्यक त्वरण अधिक होता है। वही दूसरी ओर डी, ई, एफ ये मार्ग कम विस्तृत होने के कारण हवा का दबाव अधिक होता है और जिसके कारण त्वरण भी कम हो जाता है। ए, बी, सी और डी, ई, एफ ये दोनों मार्ग एक ही समय पर पार किए जाते हैं। ये प्रक्रिया हवाई जहाज को उड़ान भरने के लिए उपयुक्त होती है। इसके अलावा हवाई जहाज में कुछ छोटे-छोटे पंख भी होते हैं, जिनका उपयोग उड़ते समय हवाई जहाज में योग्य दबाव निर्माण करने के लिए होता है। अब हम स्ट्रॉ का उपयोग करते हुए एक फव्वारा बनाएँगे। प्लास्टिक के कप में पानी लीजिए, उसमें पोटेशियम परमैंगनेट के एम एन ओ फोर के कुछ कण डालिए और ठीक से मिलाइए। पानी का रंग क्या हुआ? गुलाबी रंग। उसमें स्ट्रॉ सीधा पकड़िए, दूसरे स्ट्रॉ को उस पर इस प्रकार से आड़ा रखिए कि उसका दूसरा छोर पहले स्ट्रॉ के नजदीक आए। दूसरे स्ट्रॉ से जोर से फूंक मारिए। क्या देखा आपने? हम ऐसे देख सकते हैं कि पहले स्ट्रॉ से फव्वारा बाहर आ जाता है। फिर से जोर से फूंक मारिए और फिर से निरीक्षण कीजिए। हम जितनी बार जोर से फूंक मारते हैं फव्वारा उतना ही ऊंचा उड़ता है। हम इसे भी बर्नौली के सिद्धांत के आधार पर स्पष्ट कर सकते हैं। जब हम दूसरे स्ट्रॉ से फूंक मारते हैं तब पहले स्ट्रॉ में जो हवा होती है उसे दूर धकेला जाता है। पहले स्ट्रॉ के खुले छोर पर जो दबाव होता है वो कम हो जाता है। जब ये दबाव कम हो जाता है तब पानी का वातावरणीय दबाव बढ़ जाता है, ताकि दबाव में संतुलन बना रहे। इस कारण द्रव उच्च दबाव से निम्न दबाव की ओर जाता है, जिसके फलस्वरूप हमें पहले स्ट्रॉ में से फव्वारा उड़ता हुआ दिखता है। अगर हमारे आसपास की हवा निकाल दी जाए तो क्या होगा? अगर पृथ्वी पर हवा न हो तो पृथ्वी की सतह का औसतन तापमान बहुत कम हो जाएगा।
सूरज हमें ऊर्जा देता है। इस कारण पृथ्वी को सूरज से ऊर्जा मिलती है। यही ऊर्जा उष्णता के रूप में पृथ्वी द्वारा बाहर छोड़ी जाती है। हवा के घटक, पानी की भाप, कार्बन डाइऑक्साइड इत्यादि इस परावर्तित उष्णता को अवशोषित करते हैं और उन्हें अन्य घटकों तक भी पहुंचाते हैं। इस प्रकार वातावरण हमारी पृथ्वी का तापमान बनाए रखने के लिए मदद करता है, ताकि पृथ्वी सजीवों के रहने के लिए उपयुक्त ग्रह बन सके। दूर से जाती रेलगाड़ी की सीटी गर्मी के दिनों की अपेक्षा हमें ठंड के दिनों में अच्छी सुनाई देती है। क्या आपने सोचा है ऐसा क्यों? गर्मी के दिनों की अपेक्षा ठंडी के दिनों में तापमान कम रहता है। इस कारण हवा के अणु एक दूसरे के नजदीक होते हैं, या हम ऐसे भी कह सकते हैं कि ठंडी के दिनों में गर्मी के दिनों की अपेक्षा हवा का घनत्व अधिक होता है। ध्वनि को एक जगह से दूसरी जगह तक जाने के लिए माध्यम की जरूरी होती है। माध्यम के रूप में अधिक घनत्व वाली हवा ध्वनि के प्रसरण के लिए उत्तम होती है। अतः गर्मी के दिनों की तुलना में ठंडी के दिनों में सुबह के समय दूर से आने वाली रेल की सीटी की आवाज़ हमें अच्छी तरह से सुनाई देती है। इससे हमें क्या निष्कर्ष निकालना होगा? ध्वनि के प्रसरण के लिए माध्यम रूपी किसी साहित्य की जरूरत होती है। अभी दिए हुए उदाहरण में हवा ध्वनि का प्रसरण करने वाले माध्यम के रूप में कार्य करती है। क्या आपको पता है आकाश नीला क्यों दिखता है? प्रकाश किरण के बिखराव की घटना के कारण आकाश नीला दिखता है। भले ही सूरज का प्रकाश सात रंगों से मिलकर बनता है, फिर भी नीला रंग अधिक मात्रा में बिखरा हुआ रहता है। अर्थात हवा के महीन कण उन पर गिरने वाले प्रकाश को सारी दिशाओं में फैलाते हैं। इसे ही प्रकाश का बिखराव कहा जाता है।
सारांश, इस वीडियो में हमने सीखा
बर्नौलीज प्रिंसिपल की सिद्धांत और हवाई जहाज के पंख ये विशिष्ट आकार के होते हैं, जिन्हें एरोफोइल आकार कहा जाता है। वातावरण हमारी पृथ्वी का तापमान बनाए रखने के लिए मदद करता है, ताकि पृथ्वी सजीवों के रहने के लिए उपयुक्त ग्रह बन सके।
पूछे हुए सवालों के जवाब दीजिए। हवाई जहाज के पंखों के कौन से भाग, ऊपरी या निचले, हवा को जोर से घुमाने के लिए उपयुक्त होते हैं?